Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कल इस पोर्टल पे हमारे एक जो पुराने स्पोक हैं, जो कभी-कभी आते हैं और विचरण करके चले जाते हैं और भी जगह विचरते रहते हैं। आजकल बहुत सारी जूम मीटिंग, बहुत सारी गूगल मीट चल रही हैं, तो जिनको विचरने का शौक है, जगह-जगह जाकर देखने का शौक है, वो अपने शौक से उस शौक को पूरा करते हैं। और विचरते हुए जितने विचार आते हैं उनको वहां वो फेंकते रहते हैं, पूछते रहते हैं। अधिकतर जूम मीटिंग्स में बोलने वालों के टोटे हैं, तो कई कई ऐसी मीटिंग भी हैं कि जहां बोलने की छूट है, जितने चाहें देर तक कोई भी व्यक्ति अपने विचार, जो कुछ उसके मन में आ रहा है, जैसा भी आ रहा है, वो आराम से बोल सकता है। कई बार कहा भी जाता है, अरे भाई और बोलो, अभी टाइम कम रह गया, और बोलो, बड़ा टाइम कम रह गया। मगर यहाँ नौवां महीना चल रहा है, आज तक भी ऐसा दिन नहीं आया जब यहाँ ये कहा जाए कि भाई आप बोलते जाओ, बोलते जाओ, टाइम बड़ा कम है, कोई बोलने वाला है नहीं। क्योंकि यहाँ बहुत सारे लोग अपने अपने विचार के साथ पहले आते थे, उनके विचार के साथ में प्रश्न उत्तर होते थे। फिर धीरे धीरे करके ये पानी सेटल होता गया और एक गति पकड़ ली इसने, और अब ये गति से चल रहा है। फिर भी कई बार कोई उथल पुथल करने के लिए आ जाते हैं, कुछ अज्ञानता में, कुछ ज्ञान के साथ, यानी कुछ जान को उथल पुथल करते हैं, कुछ अनजाने में कर जाते हैं। तो पता चल जाता है कि अनजाने में कौन कर रहा है और जानकर कौन कर रहा है। ये जो उथल पुथल करने वाले लोग हैं, ये सारे के सारे जितने भी हैं, क्योंकि पहले क्या होता था कि हम लगभग सभी लोगों के सवालों के जवाब दिया करते थे। किसी का कैसा भी सवाल आ जाए, चाहे धम्म का आए, चाहे राजनीति का आए, सामाजिक आए, अर्थ का आए, कैसी भी चर्चा हो, कोशिश करते थे कि सब तरह के सवाल का जवाब दिया जाए। फिर लगा कि भाई सवालों के जवाब देते देते जो हमारा सवाल है वो तो हल हो नहीं रहा। हमारा सवाल है कि हमारी जान बचनी चाहिए, हमारा सवाल है कि हमारे बच्चों की जान बचनी चाहिए, हमारा सवाल है कि हमारे बच्चों के जितने अधिकार छिन गए हैं, चाहे वो स्कूल के हैं, पढ़ाई के हैं जो फ्री में होती है, समानता की होती है, चाहे नौकरी के हैं, चाहे काम के हैं, चाहे उनकी अच्छी सेहत के हैं, चाहे उनके अच्छे भविष्य के हैं, चाहे उनकी अच्छी इज्जत के हैं, चाहे वो सुरक्षा के हैं, चाहे उनको देश में जितने भी रिसोर्सेस हैं उसमें मिलने के अधिकार हैं। वो सवाल तो हमारे इन सवालों से हल होते नहीं। और ये सारी की सारी बातें जो हम करते जा रहे हैं, ये काम को अटकाने वाली और गप वाली चल रही हैं। तो धीरे धीरे जितने भी स्पोक जो काम करने वाले हैं, जो यहाँ सीरियसली काम कर रहे हैं, उनको समझ में आया। तो धीरे धीरे अपने आप ही <clears throat> चीज़ें बनने लगी। फिर भी कई बार आते हैं, कई बार ऐसा देखा गया कि कोई व्यक्ति घूमता फिरता आ जाता है और वो वैसे ही खामे खा मज़े लेने के लिए कोई अपना प्रश्न फेंक देता है। तो पहले हमारे सारे स्पोक उसको लपक लेते थे और सारे के सारे उसके प्रश्न को फेंके हुए प्रश्न को सॉल्व करने के लिए, हल करने के लिए, उसका जवाब देने के लिए सारे लालायत रहते थे और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे कि इसके प्रश्न को हम बताएँगे हम बताएँगे। और यहाँ अच्छी खासी चेचे पेपे और बहस हो जाती थी और टाइम हमारा खराब हो जाता था। और जिस उद्देश्य से और जिस ऑब्जेक्ट के लिए हम चार चार घंटे बैठते हैं, वो उद्देश्य और ऑब्जेक्ट हमारा डिफीट हो जाता था। ऐसी घटना यदा कदा कभी कभा हो जाती है। तो अब यहाँ जब कोई व्यक्ति आए और कोई व्यक्ति अपना प्रश्न करे, प्रश्न करने के लिए तो यहाँ फ्री है, क्योंकि ये तो सबका पोर्टल है, समण संघ तो सभी का है। समण संघ तो ये कहता है कि जो पैदा समण संघ में हो गया उसका ये है, तो इसलिए किसी व्यक्ति के प्रश्न को मनाही नहीं हो सकती, कोई नियम नहीं बन सकता, क्योंकि सबका है, बम्मड़ को छोड़ के। बम्मड़ के प्रश्न तो हम लेने की ज़रूरत भी नहीं है, और वो आए तो हाथ जोड़ के नमस्कार, जाओ भाई, बिना हाथ जोड़े नमस्कार भी कर सकते हैं, जाओ भाई। तो वो प्रश्न करेगा तो प्रश्न करने से पहले आप सबसे पहले उससे ये पूछें, भाई आपका परिचय क्या है? <clears throat> कोई एक व्यक्ति पूछे या एंकर पूछे, या जो व्यक्ति को लगता है कि ये व्यक्ति कुछ इस तरह से बात कर रहा है, तो उससे पूछें कि भाई आपका परिचय क्या है। फिर उनसे पूछें क्या आप यहाँ स्पोक हैं, यानी कि यहाँ के जिम्मेदार व्यक्ति हैं। फिर उनसे पूछें कि भाई आप पहले भी कभी आ चुके हैं। फिर उनसे पूछें कि क्या आपने पहले ये कंसेप्ट सुना हुआ है। वो अगर हाँ करे तो उससे पूछें कि आपको ये कैसा लगा और इसमें क्या कमी लगी। ना करे तो उसको कहना चाहिए कि भाई दो तीन बार कम से कम इस जो इसका कंसेप्ट है उसको पहले सुनो, और ना अगर यहाँ टाइम दे सकते हो तो वीडियोस बहुत सारी हैं, आप समर संघ क्या है ऐसा डाल दो, या we the people डाल दो, या या इसमें TeamTwentTwo डाल दो, या इसमें कोई भी चीज डाल दोगे तो आपको समर संघ की वीडियो मिल जाएगी। तो वो वीडियो सुनो आप, उन वीडियोस में कंसेप्ट दिए हुए हैं, भरमा रहे हैं उनकी। फिर आपका कंसेप्ट से संबंधित कोई प्रश्न है तो उसे लो यहाँ, बताओ यहाँ। फिर उसके हाव भाव देखो, उसका प्रश्न समझो कि वो जो प्रश्न यहाँ फेंक रहा है वो प्रश्न यहाँ समय खराब करने के लिए फेंक रहा है या अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए फेंक रहा है, या वो प्रश्न वास्तव में समण संघ और सभी लोगों के हित में है। वो प्रश्न को जज करो। उस प्रश्न को जज करने के बाद में एक व्यक्ति उसको बात करे। वो ना सेटिस्फाई हो तो उसका फ़ोन नंबर ले लिया जाए कि आप उसका फ़ोन नंबर दे दो भाई, हम बात कर लेंगे बाद में, या हमारा फ़ोन नंबर ले लो, आप उसमें बात कर लेना। जो प्रश्न करता है उसकी बॉडी लैंग्वेज से, उसकी टोन से, उसकी जानकारी से ये पता चल जाता है कि वो समण संघ के हित में है या अहित में है। अहित का मतलब है कि टाइम कंज्यूमिंग है, बाकी लोग यहाँ इंट्रोडक्शन से रह तो नहीं जाएँगे, क्योंकि जो व्यक्ति यहाँ पहली बार आता है उसका परिचय ज़रूर होना चाहिए। उसका कारण है कि व्यक्ति ऐसे नहीं जुड़ पाता है कोई, उसको पहले कोई व्यक्ति कहीं कन्विंस करता है, उसको बात करता है, उस व्यक्ति को अपना घंटा दो घंटा लगाकर फोन करता है, समझाता है, इस तरह से समर संघ है, इस तरह से विदा पीपल है, हम ये ये करते हैं, ऐसा ऐसा करते हैं। और जब वो कन्विंस होता है तो उसको कहता है कि आप आइए, वहां आपका परिचय भी होगा और आप सुनिए। वो व्यक्ति जो लेके आता है वो बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ और बड़े अधिकार के साथ लेके आता है, जिम्मेदार व्यक्ति है। तो इसलिए उस व्यक्ति की एक गरिमा, एक मान सम्मान भी होता है कि अगर उसके साथ आए व्यक्ति का परिचय नहीं हो पाया तो वो कहता है यार हमारा तो परिचय भी नहीं हो पाया वहां, आप हमें लेके गए। तो दो बात बातें खराब होती हैं, एक तो जिसने मेहनत की है वो मायूस हो जाता है, और एक जो आया है हौस का उसका परिचय नहीं हुआ सब लोगों से तो वो भी मायूस होता है, तो दोबारा जुड़ने की संभावना कम हो जाती है। इसलिए अधिकतर जो समय है, हम जो नौ महीने में बड़े हैं और हम जो नौ नौ महीने में 330 और कई बार साढ़े चार सौ और कई बार 400 और कई बार 300 300 प्लस जाते हैं पिछले दस दिन से, तो हम एक दूसरे के परिचय से बड़े हैं। हमारे पास में कोई ऐसी दवा नहीं है कि हमने इंजेक्शन लगा दिया, गोली खिला दी, या हमने कोई मंत्र मंत्र मार दिया और यहाँ जुड़ जाओ। पूरे भारत में ऐसी कोई मीटिंग नहीं है जिसमें लोग लगातार इतनी संख्या में आते हों। उसका कारण यह है कि यहाँ जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे एक परिवार की तरह एक दूसरे का परिचय करते हैं और हम अधिकतर समय इसी में खर्च करते हैं। पहले बहुत सारे बुद्धिमान लोग, बुद्धिजीवी आते थे, वो कहते थे अरे वहां तो सिर्फ परिचय परिचय होता है, ये क्या परिचय है, इस परिचय में सारा काम खराब कर दिया है, कुछ काम की बात तो होती नहीं है। उनको परिवार से जुड़ना और परिचय करना और आपस में एक दूसरे से मिलना काम ही नहीं लगता, और यहाँ काम धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जब परिवार बढ़ता है, परिचय बढ़ता है, तो मन करता है कि हम जुड़े औरों को भी जोड़ें, जुड़े औरों को भी जोड़ें, क्योंकि जोड़ेंगे जोड़ेंगे तो क्या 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 करेंगे। हमारे पास फेविकॉल क्या है? अरे भाई ये परिचय तो फेविकॉल है। कोई मुझे जाने, मैं आपको जानूं, कोई तीसरे को जाने, कोई चौथे को जाने, कोई सूरत वाला उत्तर प्रदेश वाले को जाने, कोई महाराष्ट्र वाला हरियाणा वाले को जाने, कोई हरियाणा वाला बिहार वाले वाले को जाने। यही तो काम कर रहे हैं हम नौ महीने से। इसी को तो जुड़ना और जोड़ना बोलते हैं और बड़ा सस्ता कर रहे हैं, कोई पैसा लेते नहीं और जूम पे बहुत कम पैसा जाता है। जो यहाँ के एक्टिव लोग उसको दे के अपना काम खत्म कर लेते हैं। सारा काम सहयोग से और प्यार से चल रहा है।
इसलिए जब भी कोई प्रश्न यहाँ करे और पूछे और वो प्रश्न यहाँ डाले तो आप उस प्रश्न को हर हालत में एक बार ज़रूर ये देख लें कि ये जो प्रश्न है, वो प्रश्न हमारे काम का है या नहीं, और एक साथ उतावले ना हो जाए। एक साथ अपनी क्यूरियोसिटी ना दिखाएँ कि बस प्रश्न आ गया तो बेशक आपको आंसर आता है उसका, बेशक कोई भी जवाब दे सकता है, मगर आप देखें कि वो समण संघ के हित में है या नहीं है। क्योंकि अब समय वो आ गया है कि जुड़ने और जोड़ने से संबंधित ही प्रश्न लिए जाएँगे, बाकी फ़ोन पर हल होंगे। यहाँ अगर हम अपनी विद्वता दिखाते रहें या हम अपना ज्ञान बांटते रहें तो यहाँ ज्ञान की किसी के पास कोई कमी नहीं है। कमी तो सिर्फ़ जुड़ने और जोड़ने की है। तो यहाँ पोर्टल पे अगर किसी का जुड़ने जोड़ने से संबंधित या कंसेप्ट से संबंधित प्रश्न है तो उसको एंकर प्लीज़ ले लें। और अगर नहीं है तो उससे रिक्वेस्ट करें कि भाई आप लोग इस प्रश्न का फ़ोन नंबर छोड़ दीजिए, आपको कोई ना कोई बात कर लेगा। <clears throat> अगर ऐसे भी बात समझ में नहीं आती है तो इसको ऐसे समझें कि बुद्ध जैसे व्यक्ति इतनी बड़ी बड़ी सभाओं में और वो 45 साल तक हज़ारों लोगों से मिले, हज़ारों लोगों से बात हुई और बहुत तरह की सभाएँ करते थे तो उस सभाओं के क्या नियम थे? वही नियम हमें यहाँ अप्लाई करने, क्योंकि ये समण संघ है और बुद्ध ने इसके नियम दिए हैं और वो नियम पुराने हैं जो हमारे बाप दादों ने बनाए जो बुद्ध ने लिए हैं। तो बुद्ध जो सभा करते थे, वो सभा होती थी कि वो किसी एकल व्यक्ति से मिलते थे, जैसे अंगुलीमान है या यक है, वो जितने लोग हैं उनकी सालाओं में जाया करते थे या उनके आसन में जाया करते थे या आसम में जाया करते थे, या कोई साधक है, कोई योगी है, कोई मठ मठ चलाने वाला है तो उसके पास जाया करते थे और जाके उसको समझाया करते थे। तो एक तो मीटिंग ऐसी होती थी कि जब वो खुद जाया करते थे। तो आप ये समझें कि उसके नियम बनाए हुए हैं कि वहाँ जाएँगे तो कैसे व्यवहार करेंगे, वो धीरे धीरे आ जाएँगे। तो आपने एक तो जाकर मीटिंग करनी है। दूसरा क्या था कि किसी के निमंत्रण पे जाते थे। जैसे किसी ने कहा जी कि मेरे यहाँ आइए भोजन पर और वहाँ अपने धर्म के बारे में बताइए, जो समर संघ है उसके बारे में बताइए। तो वो राजा भी बुलाता था, वो वैश्या भी बुलाती थी, वो समर जो साधारण लोग हैं, उपासक उपासिका वो भी बुलाते थे, कोई सेठ है वो भी बुलाता था, कोई परिवार है वो भी वो भी बुलाता था, गाँव के गाँव बुलाते थे, नगर के नगर बुलाते थे, पुर और पुरा जितने भी होते हैं वो सब बुलाया करते थे। तो उस तरह की सभा में वो जाया करते थे भिक्खु के साथ में, एक उस तरह की सभा होती थी। तीसरी सभा होती थी कि वो अपने आराम में, आराम मतलब जहाँ वो रमन करते थे, रमते थे, उस जगह को आराम बोलते थे, जहाँ वो रहते थे। उस आराम में उनकी सभाएँ चलती थी, उसमें वो सब बैठते थे और वहाँ बातचीत होती थी। तो वहाँ सवाल जवाब आते थे, वहाँ बातचीत होती थी, वहाँ वो अपना धर्म सिखाते थे जैसा भी श्रमण संघ का होता था।
और एक होता था कि वो भिक्खुओं के लिए स्पेशल क्लास चलाया करते थे, यानी कि जो उपोषत करने वाले हैं या जो कूटागार में भिक्खु हैं वो सारे इकट्ठे होते थे और वहाँ उनका हर पंद्रहवें दिन हिसाब होता था। सारा हिसाब होता था कि भाई किसने कितनी गलती की है, किसने कितनी गलती नहीं की है, कितना काम हमारा हो गया, कहाँ कहाँ लोग धम्म को सीख गए। ये सिस्टम बुद्ध ने बनाया। हर पंद्रहवें दिन हिसाब किताब होता था। देखो पुराने जमाने में 26 साल पहले ये नियम बना हुआ है कि हर पंद्रहवें दिन आपको ये बताना पड़ेगा कि किस भिक्खु ने कितना काम किया और कितना पाप किया है, यानी कितना काम खराब किया है। और काम खराब किया है तो काम का वो प्रायश्चित करेगा, उसके दंड होते थे, उसके बाद ही वो दोबारा जाता था काम पे। उसके दंड होते, कई तरह के दंड हैं, वो आएँगे यहाँ धीरे धीरे करके सब वो बताए जाएँगे कि कौन कौन से दंड है और कैसे दंड है, मॉडर्न जो तरीका है वैसे। और एक वो सभा करते थे जो कोई जिज्ञासु, कोई जानकार भिक्खु आता था, उस भिक्खु से वो तर्क वितर्क करके उसकी बातों को बताया करते थे। या कभी कभी कोई भिक्खु किसी के साथ आता था तो वो अपने कुटी से बाहर आके आनंद की उपस्थिति में, आनंद की उपस्थिति हमेशा होती थी, वो बताया करते थे। इस तरह से वो पाँच प्रकार की सभाएँ करते थे। तो जो आम पब्लिक सभाएँ होती थी उनमें वो कैसा बिहेव करते थे, क्या नियम बताते थे, कैसे करते थे, क्योंकि ये आम पब्लिक सभा है, यहाँ 340 लोग बैठे हुए हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि ये पब्लिक है, यहाँ किसी को रोका नहीं जाता, जो आए उसका स्वागत होता है। <clears throat> तो वो सवालों के जवाब कैसे देते थे, लोगों के प्रश्न आते थे तो कुछ को वो समझाते थे कि ये ऐसे होना है वैसे होना है, समझाते थे। और कुछ को कहते थे कि भाई भिक्खु आप इनको समझा दो, जिस भिक्खु को पहले समझा रखा है, क्योंकि जो बुद्ध है वो बहुत कम बोला करते थे, तो किसी भिक्खु को इशारा कर दिया तो वो समझाता था। कुछ के वो प्रति सवाल क्या करते थे, जैसे किसी ने सवाल किया तो सवाल के बदले में प्रति सवाल क्या करते थे कि भाई ये आपका सवाल ठीक है, अच्छा आप ये बताइए कि ये चीज कैसे है और ये चीज कैसे है, तो प्रति सवाल करके उनके हल क्या करते थे। कुछ को वो कुछ जो काम करने की तरीके बताया करते थे कि भाई कुछ क्रियाकलाप कर लो, क्रियाकलाप में वो हल हो जाते थे। जैसे मैंने पिछली बार आपको जो कहानी सुनाई किसा गौतमी की, कि उसको ये कह दिया, उसको कुछ बोले नहीं, उसको सिर्फ ये कह दिया कि तू ये काम कर ला, और वो काम करते करते वो ठीक हो गई। तो कुछ को वो क्रियाकलाप बताते थे कि ये कार्य करेगा तो ठीक हो जाएगा, तो क्रियाकलाप से समझ जाते थे। और कुछ सवालों पे वो मौन रहते थे। तो हमें भी मौन रहना है, जिनके जवाब ही नहीं है उन सवालों को उन्होंने कभी ये ना हाँ किया ना ना किया, क्योंकि जब सवाल ही बेकार है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है, तो वो हाँ करेंगे तो भी अस्तित्व बन जाएगा, उसका एग्जिस्टेंस बन जाएगी, और ना करेंगे तो भी हो जाएगा, क्योंकि सवाल ही नहीं है। तो किसी ने कह दिया कि बताओ गॉड है, तो चुप रहते थे, क्योंकि अगर हाँ करे तो भी फंसे और ना करे तो उसका मतलब गॉड के बारे में मानना है, तो इसलिए वो शांत रहते थे। कोई पूछता था उनसे कि जैसे यूनिवर्स को किसने बनाया है, इस पूरे पूरे जो परलोक है, मतलब लोग शरीर को बोलते थे और परलोक शरीर से बाहर की सारी चीजों को बोलते थे कि परलोक किसने बनाया है।
तो वो चुप रहते थे, भाई इसका बनाने वाला तो कहीं कोई दूर दूर तक है नहीं, ये सवाल ही बेकार है, इसलिए वो चुप रहते थे। तो जो वाहियात सवाल थे जिनका ह्यूमन के सुख से कोई नहीं, और जिन सवालों के एक लाख आंसर हैं, ये सवाल अगर हम यहाँ सभा के अंदर 332 लोगों के सामने फेंक दें कि बताओ इस दुनिया को, इस अर्थ को, इस यूनिवर्स को किसने बनाया है और ये कैसे बनी है, तो 332 लोग यहाँ हैं और छह सौ चौसठ जवाब आ जाएँगे। हर व्यक्ति के पास दो दो जवाब हैं इसके। इसलिए ऐसे सवालों को वो कभी नहीं ले लेते थे। और उनका सिर्फ एक काम चलता था, वो ये कहते थे कि भाई धम्म से संबंधित प्रश्न है तो पूछ ले, धम्म में कोई संशय है तो पूछ ले, हम तो धम्म का काम करते हैं, हमें नहीं पता कि दुनिया में फालतू की बातें क्या होती हैं। एक बार वो एक आम के बाग में थे और वहां भिक्खुओं के साथ थे, आराम कर रहे थे, तो वहां आम के पत्ते सूखे हुए पड़े हुए थे, तो उन्होंने मुट्ठी भर पत्ते उठाए और पत्ते उठाने के बाद भिक्खुओं से कहा कि भिक्खुओं, दुनिया में जो जानकारी है, जैसे यहाँ ये पत्ते पूरी फैले पड़े हैं पूरे बाग में, ऐसी जानकारी है पूरी, बहुत जानकारी है, मगर मैंने जो ये मुट्ठी में पत्ते लिए हैं, मैंने सिर्फ इतनी जानकारी आपको बताई है क्योंकि यही काम की है और बाकी काम की नहीं है। हमें फालतू की जानकारी में नहीं जाना है, हमें फालतू में विद्वान होके अपनी मेमोरी नहीं खराब करनी, आवाज, अपनी आवाज खराब नहीं करनी। हमारे लोग यही कर रहे हैं फालतू में। एक तो वो, अब वो क्या करते हैं, एक तो वो फालतू हैं ही, ऊपर से फालतू के जवाब ढूंढ लेते हैं, फिर वो फालतू की बात करते हैं, फिर वो उसको मानते नहीं है, फिर उस पर वो वाद विवाद करते हैं। उनको जीतना है, हर हालात में उनको ये दिखाना है कि देखो मेरा चेहरा है, मैंने ये सवाल फेंका, अब मेरा चेहरा ऐसा है, तुमने मुझे पहचान लिया, मेरा काम हो गया बस। बाकी ये जो समण समण जो कर रहे हैं, ये जो बच्चों को जिंदा रखने की बात कर रहे हैं या बच्चे बचने चाहिए, ये सब बेकार की बात है। मेरा काम हो गया, मेरा अहम और ईगो सेटिस्फाइड हो गया। ये काम नहीं करना है। ये काम करने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं। जब कभी मन करे कि कहीं कुछ मनोरंजन करना है, कहीं कोई सवाल फेंकना है, तो भाई कहीं और चले जाओ और सवाल फेंक फांक के इधर आ जाओ। मगर यहाँ सिर्फ जुड़ने और जोड़ने के सवाल लाओ, सवाल को कोई मना नहीं है। फिर भी मनोरंजन करना हो तो भैया यहाँ फोन नंबर है बहुत सारे, उन फोन नंबर पे डाल सकते हो। तो बुद्ध ने अपने जीवन में कभी भी वाद विवाद में नहीं पड़े। ये कमाल की बात है कि उनकी इतनी सभाएं हैं, किसी सभा में वाद विवाद का जिक्र नहीं है। तो समझ लेना चाहिए उनसे कि सभाएं कैसे चलती हैं। तो हमको भी वाद विवाद में नहीं पड़ना है। कोई वाद विवाद में आता हो तो हाथ जोड़ो, निकल जाओ, भाई ठीक है, तेरी बात मान ली हमने, तू ही है सब कुछ और तू ही हमारा नेता है और तू ही हमारा बेड़ा पार करेगा और तेरी बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक है, अब तो भाई आराम से सुन ले और बाकी जो काम हो रहा है उसको चलने दे। तो वाद विवाद में वो कभी नहीं पड़े, चुप रहते थे, शांत रहते थे और उनके भिक्खु भी नहीं पड़ते थे। मतलब भिक्खुओं को भी इतनी ट्रेनिंग थी कि वाद विवाद वाला अकेला ही गला फाड़ता रहता था, अकेला ही गला फाड़ता रहता था, थोड़ी देर बाद वो खुद ही चुप होकर भग जाता था। तो जब वाद विवाद में, क्योंकि वाद है और आपने विवाद नहीं किया, आपने तर्क है, आपने वितर्क नहीं किया, तो तर्क तर्क रह गया ना खाली, तो तर्क तर्क वाला ले जा अपने साथ, वाद वाला अपने साथ वाद ले जा। हमने क्या करना, हमने तेरे वाद विवाद में पड़ना नहीं। हाँ, अगर किसी का यहाँ वाद विवाद का कोई प्रश्न आता है और हमारे चार पाँच लोग एक साथ उस पर अड़ गए और घुर्रा गए और जवाब देने लगे। तो भाई वो जीत गया अपने काम में, हमारे तो एक के बदले पाँच चले गए, हम तो एक आदमी के बदले एक होता तो संभाल लेते, हमारे तो एक के बदले पाँच जवाब दे रहे हैं, उन्होंने पाँच को फंसा लिया। मतलब हम तो उसको अपनी बात बता नहीं पाए, वो हमें अपनी बात बता रहा है, तो वो तो ले गया भाई, हमारा टाइम ले गया, हमारी बुद्धि ले गया, हमारा सब कुछ ले गया, हमारी सभा खराब कर गया। तो बुद्ध अपनी सभाएँ कभी खराब नहीं होने देते थे, उनके भिक्षुओं को सख्त आदेश था, शांत रहोगे, कोई वाद विवाद आए शांत रहो, सबसे बड़े इलाज है चुप रहो, अपने आप भाग जाता है आदमी। ये सारी कलाएँ बुद्ध ने दी हुई हैं और ये सारी सारी चीज बहुत बढ़िया है। इसलिए सभाओं की सारी चीजें हमें पुराने अपने प्राचीन जो पिता में हैं, जो हमारे दादा दादी हैं, जो परदादा परदादी हैं, उनसे सीखना चाहिए। क्योंकि आज जो टॉपिक है वो है चुनाव का, और चुनाव का तो मौसम चल रहा है, मगर आपको जानकर ताज्जुब होगा कि इस चुनाव के भी कराने वाले जो इसके जन्मदाता हैं, जो इसके फाउंडर हैं, वो भी बुद्ध ही हैं। एक बार मैं वीडियो जब बनाता था तो एक बार एक व्यक्ति ने मुझसे कहा, आप हर बात में बुद्ध को ले आते हैं, हर बात में बुद्ध को ले आते हैं। मैंने कहा भाई मेरे घर की खेती है क्या, अब हर बात में बुद्ध है ही तो मैं क्या करूँ, अब क्या मैं छुपा दूँ कि हर बात में बुद्ध नहीं है? बुद्ध वो पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने न्यायिक प्राधिकरण बनाया, जिन्होंने प्राधिकरण बनाया और इसके पूरे पूरे नाम दिए, उसकी टर्म बताई है, तो हम क्या कर सकते हैं। तो जो चुनाव है इसको बोलते थे यद भूयसिक, यद भूयसिक करके इसका नाम हुआ करता था। और इसमें जो चलता था वो चलता था यदिच्छा और भूसेती। यदिच्छा का मतलब होता था, यदिच्छा का मतलब इच्छा, कि आपकी क्या इच्छा है, आप कहाँ जाना चाहते हैं। और भूसेती का मतलब है सजाना, यानी यद भूयसिक का मतलब होता है आप अपनी इच्छा को कहाँ सजाना चाहते हैं, यानी अपनी इच्छा अपने मत को कहाँ देना चाहते हैं। तो इसके नियम बनाए बुद्ध ने, कितने कमाल के नियम है। वो ये कहते हैं कि जो जज बनेगा उसका अपना कोई डिसीजन नहीं होना चाहिए, उसकी पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए, वो वाद विवाद में कहीं इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, और पहले से ही उसके माइंड में जजमेंट नहीं होनी चाहिए कि मैं तो ऐसा करूँगा। अब ये सारी बातें यहाँ चलती हैं, जो लोग जजमेंट देते हैं उनके पहले ही दिमाग में ये होता है कि जजमेंट खिलाफ जानी है या अच्छी जानी है। यहाँ जितने भी लोग हैं वो पहले ही बायस्ड होते हैं कि भाई ये काम करना है या नहीं करना है। बुद्ध ने इसके नियम बताए हैं, तो जज ऐसा होना चाहिए, जज के नियम है उसके अंदर। फिर वो कहते हैं कि भाई जो उनका वाद विवाद है वो सारा का सारा एक भिक्खु जिसका उससे कोई लेना देना नहीं है, वो भिक्खु बताएगा सबको कि ये वाद है, ये विवाद है। और वाद विवाद होने के बाद में फिर उनको ये सात तरीके थे झगड़े खत्म करने के, उन सात तरीकों में एक तरीका चुनाव का है। तो वाद विवाद में जब बात बढ़ जाएगी तो वो उनको दो तरह की सलाहकाएँ देगा, यानी कि लकड़ी की डंडियाँ देगा, एक पीले रंग की एक हरे रंग की दे देगा, क्योंकि हरा पेड़ भी होता है, सूखा पीला पेड़ भी होता है। और वो जा जाके बताएगा, उसके भी नियम उन्होंने बताए कैसे करना है कैसे नहीं करना है, इस मत के लिए ये, ये, ये जो सलाहका है ये डालनी है, इस मत के लिए ये सलाहका डालनी है। कई बार वो हाथ उठा के भी करा लेते थे, कई बार वो बोल के करा लेते थे। अंतिम जो होता था वो जो छंद होता था, छंद माने वोट वोट को छंद बोलते थे, इच्छा से बना हुआ है छंद तो वोट होता था, छंद होता था कि भाई छंद इसमें कहाँ डालनी है, कहाँ नहीं। फिर वो छंद गिने जा जाते थे। ये चुनाव की प्रक्रिया वहाँ से आई है। मगर अभी तो चुनाव हमारे यहाँ बेकार हो चुका है, खासतौर से हमारे लिए। हमारे लिए कोई चुनाव नहीं है। कोई कहे कि वो चुनाव हो रहा है, ये हो रहा है, वो ठीक है, मगर अगर ध्यान से देखोगे तो चुनाव तब होता है जब हमको चुनने की आज़ादी हो, जब हमको चूज़ करने की आज़ादी हो, जब हमको हमारी इच्छा हो कि भाई ये व्यक्ति हमने चुनना है। आप व्यक्ति नहीं चुन सकते, क्योंकि व्यक्ति आपकी इच्छा से खड़े नहीं होते। जो खड़े होते हैं वो ग्रुप बने हुए हैं और जो ग्रुप बने हुए हैं उनका संविधान में ज़िक्र नहीं है। यानी लोगों ने जो ग्रुप बनाए हुए हैं, मतदान तो इस बात का था कि भाई लोग खड़े होंगे और लोग उनको चुनेंगे, मगर अब लोगों को चुनने की बजाय लोग पार्टियाँ चुनते हैं, यानी ग्रुप्स को चुनते हैं। और ग्रुप्स का मतलब हो गया कबीलों को चुनते हैं, यानी कि वही जो कबीलों को खत्म करके और जो संस्थाओं को खत्म करके और जो संगठनों को खत्म करके जो संविधान बनाया गया था कि डेमोक्रेटिक होना चाहिए, वो पलट गया। यानी कि नाम डेमोक्रेसी का है, मगर जो चुने जाते हैं वो संगठन चुने जाते हैं, वो पार्टियाँ पार्टियाँ जो होती हैं वो संगठन होती हैं, वो चुने जाते हैं। और वो इतने ज़्यादा भारी हो गए हैं कि चुना हुआ व्यक्ति अपनी मत्ती से कोई बात भी नहीं कर सकता। जो ग्रुप कहेगा, जो पार्टी करेगी, वो बात करेगा। तो जो स्वच्छंद स्वच्छंद का मतलब होता था कि निज का चुनाव, यानी कि मैं जो चुनाव करूँ, जो स्वच्छंद प्रक्रिया होती थी, स्वतंत्र प्रक्रिया होती थी, वो तो खत्म हो गई। अब आपको बाउंडेशन है, अब आप बंधे हुए हैं कि भाई ये सात लोग खड़े हुए हैं, ये बीस लोग खड़े हुए हैं, इन बीस में से एक चुन लो। आप इक्कीसवां नहीं चुन सकते। जो व्यक्ति आपको पसंद है, जो व्यक्ति आपको लगता है कि ये है, वो नहीं चुन सकते। या तो वो चुनाव में खड़ा हो, आप उसे चुनाव में खड़ा करवाओ, या जो पार्टियों ने, जो ग्रुप ने और जो संस्थाओं ने खड़े कर रखे हैं, वो हैं। तो व्यक्ति अगर खड़ा भी होता है तो इन जो इंडिपेंडेंट व्यक्ति खड़ा होता है और वो अच्छा भी होता है तो उसको लोग चुनते नहीं है, क्योंकि पार्टियाँ इतना भारी पैसा खर्च करती हैं, ग्रुप इतने भारी पैसा खर्च करते हैं। ये ग्रुप दरअसल वही सिस्टम बन चुका है जो सिस्टम बाबा साहब ने खत्म करके संविधान बनाया था। ऐसा लगता है कि चुनाव हो रहे हैं, मगर हकीकत में बड़े ग्रुप बन चुके हैं और वो बड़े समूह हैं जो चुनाव में हिस्सा ले लेते हैं। चुनाव नहीं हो रहा है, ग्रुप चुने जा रहे हैं और ग्रुप का चुनाव हो रहा है। और ग्रुप का चुनाव तो फिर भी ठीक था, अब तो व्यक्तियों का चुनाव हो रहा है, यानी चेहरे चलते हैं। भाई ये चेहरा हमने रख दिया है, देखो ये मेरी तरफ़ से चेहरा है, ये मेरी तरफ़ से चेहरा है, ये मेरी तरफ़ से, आपको चेहरों को वोट देने। तो आप जहाँ लोकसभा में हैं या जहाँ आप विधानसभा में हैं या जहाँ आप काउंसलर का, नगर पालिका का वोट डाल रहे हैं, वहाँ आपको चेहरा देखना है, जो व्यक्ति आपके वार्ड से खड़ा हुआ है वो नहीं देखना है। जो व्यक्ति आपने चुनना है वो दूसरे ग्रुप से खड़ा हुआ है और दूसरे ग्रुप को चुनना है, वहाँ व्यक्ति अच्छा नहीं है, तो आप ग्रुप चुन रहे हो आप, और ग्रुप छोड़ो, आप व्यक्ति का चेहरा चुन रहे हो कि जी ये फलानी व्यक्ति का पार्टी है, ये फलानी व्यक्ति का ग्रुप है, इसको वोट डालना है। तो चुनाव है कहाँ, तो कहाँ इलेक्शन हो रहा है? भैया इलेक्शन नहीं हो रहा है, सिलेक्शन हो रहा है। सेलेक्ट किए जा रहे हैं लोग, सेलेक्ट करके वो बैठाए जाते हैं, फिर आप उसमें से आपको डालना है तो डालो और नहीं डालना है वोट तो अपने घर जाओ, क्योंकि आप ना भी वोट डालोगे तो वो चुन जाएगा। चुनाव में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ कि अगर तीस परसेंट मतदान रह गया तो लोगों की जो सत्तर परसेंट की इच्छा है वो तो वोट डालने की है ही नहीं, तो इसलिए इसको कैंसिल किया जाए, रद्द किया जाए। भाई जब आधे से ज्यादा वोट डालने लोग आए ही नहीं तो चुनाव किस बात का है? तो चुनाव तो चंद लोगों का हो गया। इसलिए चुनाव ऑलमोस्ट जो जैसा प्रोसीजर में था, बुद्ध के समय सेवन परसेंट लोगों को वोट डालना पड़ता था, जितने उस सभा में बैठे सबको डालना पड़ता था। ऐसा नहीं हो सकता कि भाई नहीं डालेगा, डालेगा जरूर वोट, अगर सभा में आया तो मत दे के जाएगा अपना। अब यहाँ मत का कंपलसरी है नहीं, आपकी मर्जी है, आप डालो डालो मत डालो, ना चुनोगे तो भी चुन जाएगा, सरकार तो बन जाएगी, जो सिस्टम है वो तो बन जाएगा। इसलिए चुन-, इसलिए चुनाव की जो प्रक्रिया है उसको रिफॉर्म करने के लिए, उसको अच्छी तरह से शुद्ध करने के लिए, उसको मॉडिफाई करने के लिए बहुत बड़ी आवश्यकता है। और उसे करे कौन? जो चुन के जाते हैं वो क्यों क्यों करेंगे? और पब्लिक को तो पता ही नहीं कि वो कर क्या रहे हैं, उनके साथ हो क्या रहा है। इसलिए चुनाव के तो जो फेस्टिवल चल रहा है, जो चुनाव का त्यौहार चल रहा है, उसका पूरा मजा लीजिए, ये सोच के कि भैया हमारी तो इसमें कुछ है नहीं, और जो आपने करना है, बार बार सरकार कहती है वोट जरूर डालिए, अपने मताधिकार का जरूर प्रयोग करिए और खूब जाइए, क्योंकि समण संघ जिंदगी में भी कभी राजनीति में जाएगा नहीं। इसलिए समण संघ एडवाइस भी नहीं कर सकता कि आपको कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है। ये आपकी बुद्धि है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं कहाँ नहीं। समण संघ के लोग, क्योंकि सभी लोग सभी इसके समण संघ के हैं, तो वो राजनीति में जा सकते हैं। समण संघ इनडायरेक्ट, जो डायरेक्ट है वो कभी नहीं जाएगा, जो इनडायरेक्ट लोगों को जाना है वो जा सकते हैं। ये बिल्कुल समण संघ की पॉलिसी पहले से चली आ रही है और वही पॉलिसी है जो बुद्ध के समय और बुद्ध के बाद बिल्कुल साफ तौर से कहा था कि पॉलिटिकल पावर में या पावर में समण संघ नहीं जाता। बुद्ध के समय जो संघ था या जो लोग थे वो डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होते थे, इसीलिए संघ हमेशा से रहा, इसलिए हमेशा से संघ चलता रहा, लंबा चला। अगर इसमें राजनीति डायरेक्ट आ जाती है और लोग इसमें चुनकर जाते हैं तो यहाँ पैसा आ जाएगा, यहाँ पद आ जाएगा और फिर ये सिस्टम करप्शन में चला जाएगा और समण संघ खत्म हो जाएगा। यही कारण है कि जो सामाजिक संगठन बने, उन सामाजिक संगठनों ने जब सामाजिक संगठन जब तक चलाए तब तक वो ठीक चले, और जब उन्होंने उसमें राजनीतिक पार्टियां भी कर ली और धर्म के भी उसमें काम करना शुरू कर दिया, तो उनके टुकड़े हो गए और वो खत्म हो गए और उनके वजूद खत्म हो गए। तो सामाजिक संगठन अपनी ऊंचाई से पहले प्राप्त करते, उससे पहले वो खत्म हो गए, क्योंकि सभी सामाजिक संगठनों ने सभी ने राजनीतिक पार्टी बना ली। अब सभी अलग अलग वोट मांग रहे हैं, अब वोट तो कम है और वो सारे मांग रहे हैं तो वोट बिखर जाती हैं, क्योंकि जिस संगठन का जो कार्यकर्ता है वो तो अपने अपने स्वामी का भक्त है, अपने संगठन का भक्त है, संगठन के मालिक का भक्त है, तो वो तो मर जाएगा मगर अपने संगठन के मालिक को ही वोट डालेगा। तो ऐसे ही ऐसे करते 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 उनतीस लाख संगठन बने हुए हैं। इस उनतीस लाख संगठनों में कुछ हजार संगठन ऐसे हैं जो राजनीतिक पार्टियों में जा रहे हैं। अब कुछ हजार संगठन तो हमारी मौत के लिए तो हमारी मौत के लिए तो दो ही संगठन काफी हैं राजनीतिक। अगर हमारे दो टुकड़े करते हैं, राजनीति में श्रमण लोग दो पार्टियां बनाते हैं और हम उनको अलग अलग वोट डालते हैं, तो हमारी मौत के तो लिए दो ही बहुत हैं और यहाँ तो हजारों संगठन हैं। और उनको इतनी समझ नहीं है कि सब हारेंगे, क्योंकि जब ये इलेक्शन में खड़े होते हैं, चुनाव में खड़े होते हैं, तो हर व्यक्ति ऐसा समीकरण बनाता है, फलानी जगह से इतनी वोट आएंगी, फलानी से इतनी आएंगी, ये उसका समर्थन, ये उसका समर्थन, ये ऐसा देगा, ये वैसा देगा, मैं जीतूंगा। मतलब वो खुद अपनी कैलकुलेशन कर लेते हैं। मैं एक आपको घटना सुनाता हूं। हापुड़ के अंदर जो मेयर का चुनाव हुआ, वहां पर महिला सीट हो गई, तो एक महिला को चुनाव में खड़ा करने के लिए कई दलाल आ गए। और वो दलाल किस लिए आए? वो दलाल इसलिए आए कि उस महिला को खड़ा करके वो और जो पार्टियों की जो वोट थी उन्हें काटना चाहते थे ताकि उनका कैंडिडेट निकल जाए। उस महिला को इतनी समझ नहीं, उसके हस्बैंड को लगा कि ये तो बस मेयर बन गई और मेयर बन गई तो मौज आ गई, बड़ा पैसा आने वाला है, सब कुछ आने वाला है। तो समझाने वालों ने उस महिला को ऐसा समझाया कि हम, वो महिला और जो जो पुरुष था वो जानता ही नहीं था कि ये लोग पहले भी कभी थे, मगर वो आ गए इन मौके पे, वो वो देखते रहते हैं कि कौन सा कैंडिडेट है जो वोट काट सकता है। तो उन्होंने कहा कि देखो इतनी तो वहां से वोट आ जाएंगी और मैं उस मोहल्ले का हूं और इसमें आ जाएंगी और उस मोहल्ले का हूं उसमें आ जाएंगी और उस मोहल्ले का उसमें आ जाएंगी, और ऐसा चढ़ा दिया, ऐसा चढ़ा दिया कि उनके इतने पैसे खर्च करा दिए कि दो हजार रुपए की एक वोट पड़ी। जितनी वोट पड़ी उनकी वो दो हजार रुपए में एक वोट पड़ी उनकी, माथा पीट के बैठ गए। तो ये चढ़ाने वाले दल्ले और दलाल जो आते हैं ये ऐसे सब्ज बाग दिखाते हैं कि भाई आप ही हो चीफ मिनिस्टर अगले, आपसे ज्यादा तो कोई जानता नहीं है, देखो यहाँ इतना है, यहाँ इतना, यहाँ बन गए, बस बन गए। और अगर गिनती उनकी करोगे तो दो हजार रुपए की एक वोट पड़ रही है, हजार रुपए की एक वोट पड़ रही है, डेढ़ हजार रुपए की एक वोट पड़ रही है, इतना खर्चा होता है। मगर वो मानते नहीं है जब तक पैसे खर्च ना करें। और बहुत सारे लोग इसमें बर्बाद भी हो गए और फिर भी इसमें जाते हैं क्योंकि सबको लगता है बस हम सीएम और हम पीएम बनने वाले हैं। इसलिए आप वाइजली इस चीज को देखते हुए और समझते हुए एक ही काम करना है कि सारे के सारे जितने भी पॉलिटिशियन हैं वो इकट्ठे होके आए। इस पर जोर लगाना है कि भाई अलग अलग नहीं जीत पाओगे, प्यार से समझाओ या उनका पैसा बंद करके समझाओ। बेहतर रहेगा कि उनका पैसा बंद करके समझाओ। और अगर नहीं समझ में आ रही है तो पुरानी हिस्ट्री उठा लो सत्तर साल से। सत्तर साल से अगर आप हिस्ट्री उठाओगे तो आप ये पाओगे कि हमारे लोग आपस में बिखरे हुए हैं इसलिए कामयाब नहीं हुए हैं, वो टूटे हुए हैं इसलिए कामयाब नहीं हो रहे हैं। सत्तर साल की हिस्ट्री आपको समझा देगी कि जो चीज सत्तर साल में चेंज नहीं हुई उसको तुम इकहत्तरवें साल में कैसे चेंज कर दोगे भाई? कौन सा नया फार्मूला ले आए? क्योंकि हर आदमी जो चुनाव में खड़ा होता है वो अपनी एक उम्मीद और होप के साथ खड़ा होता है। वो होप और जो उम्मीद है वो उसे मरवा देती है। ठीक वैसे जैसे मैंने बताया था कि कंबल के चक्कर में वो बूढ़ा मर गया। ये कंबल उम्मीद का है ना, ये बड़ा खतरनाक है। इसको अकल से समझना चाहिए और जानना चाहिए। इसलिए चुनाव विशेषज्ञ में सब लोगों को ये कहना चाहिए कि भाई आप अजमा लो हाथ जितनी भी अजमाने, हम विरोध नहीं करते, मगर हम समझदारी से ये कहते हैं कि जब तक इकट्ठे नहीं होगे आपके सारे अजमाए हुए हाथ बेकार हैं। पहले भी बेकार थे, अभी भी बेकार हैं और आगे भी बेकार रहेंगे। जो समझदार होता है वो दूर से समझ जाता है, वो बिल्कुल उसको पहले पता चल जाता है कि ये चीज खराब है। जो थोड़ा बेवकूफ होता है वो एक्सपेरिमेंट करता है कि मैं एक बार लड़के तो देखूं कि शायद मैं सीएम बनी जाऊं। और जो बिल्कुल ही बेवकूफ होता है, डबल बेवकूफ होता है, ट्रिपल बेवकूफ होता है, वो बार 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 आजमाता है, बार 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 आजमाता है। आप इसको अच्छी तरह से देखेंगे और जानेंगे और बताएंगे तो आप इस बात पे पहुंचेंगे कि भाई जब तक हम सारे जुड़ेंगे नहीं चुनाव में नहीं जीत सकते। इसलिए आपको जुड़ जाना चाहिए। समण संघ में जुड़ जाओ। समण संघ सीधा पार्टी में कभी नहीं जाता, मगर आप सारे जुड़ जाओगे तो आप राजनीति में जाना या मत जाना, आप एमएलए बनना मत बनना, आप एमपी बनना मत बनना, मगर आपके पास में एक परमानेंट पावर रहेगी। वो पावर आपकी सीएम और पीएम से भी बड़ी रहेगी। नहीं है तो उन लोगों के संघों से सीख लो जिनके संघों को बुला बुला के पीएम और सीएम नमस्कार करते हैं, जिनके यहाँ जा जा के लोग झुक के नमस्कार करते हैं। क्यों करते हैं वो संघों को नमस्कार? वो इसीलिए करते हैं क्योंकि संघ की शक्ति हमेशा रहती है और पॉलिटिकल शक्ति जितनी भी होती है वो संघ के ऊपर डिपेंड रहती है। इसलिए संघ को समझना है, जुड़ना और जोड़ना है। जिद है जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे, जुड़ेंगे कामयाब होंगे, जुड़ेंगे तो सारे काम कर लेंगे जो मन में सोचा है, और नहीं जुड़ेंगे तो जो सत्तर साल से हश्र हो रहा है वो हश्र अब इस मुकाम पे पहुंच गया है कि अगले दस साल बाद हम जुड़ने के काबिल भी नहीं रहेंगे। सब कुछ जा चुका है, जिसको समझ में नहीं आता है वो कभी भी किसी भी चीज में देख ले, हमारा ग्राफ जमीन में जा चुका है, हमारी ऊंचाइयां खत्म हो चुकी हैं, अब हमारे पास कुछ नहीं है। इसलिए लोगों को समझाइए, उनको बताइए और यहाँ फालतू के सवाल मत कीजिए, अच्छे सवाल कीजिए जुड़ने जोड़ने से संबंधित। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.